सीरीज हारने के बाद तीसरे टेस्ट के लिए टीम इंडिया की नई प्लेइंग इलेवन का ऐलान। टीम से बाहर हुए तीन फ्लॉप खिलाड़ी, रोहित कोहली जैसे दिग्गजों ने नाक कटाई। BCCI ने मीटिंग बुलाई, 12 साल बाद टीम इंडिया की हुई जिम्बाब्वे जैसी हालत। गुस्से में BCCI ने कर दिए बड़े बड़े उलटफेर, रोहित गंभीर सब हैरान। आखिरी टेस्ट में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहता BCCI, लिए कई बड़े फैसले, हिल गई पूरी टीम इंडिया। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, किस तरीके से दोस्तों सीरीज हारने के बाद तीसरे टेस्ट के लिए टीम इंडिया की जो नई प्लेइंग इलेवन का ऐलान हुआ है उसमें तीन तीन फ्लॉप खिलाड़ियों को टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया और कैसे रोहित और कोहली जैसे दिग्गजों ने नाक कटा दी है वो भी बात करेंगे। बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों भारतीय टीम इस समय न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज खेल रही है। अब शुरू के दो टेस्ट मुकाबले अगर आप देखोगे तो पहला टेस्ट मुकाबला बेंगलुरु में हुआ जहां टीम इंडिया को आठ विकेट से शिकस्त का सामना करना पड़ा। अब टीम इंडिया आठ विकेट से हारती है। उसके बाद दोस्तों सेकंड टेस्ट मुकाबला जो कि चौबीस से अट्ठाईस अक्टूबर के बीच पुणे में खेला गया, वहां पर टीम इंडिया को एक सौ तेरह रनों से हार का सामना करना पड़ा। शुरू के दो टेस्ट मुकाबले टीम इंडिया के सरजमी पर आज तक भारतीय टीम का भारी थी, हमें याद नहीं है। कई सालों पुराने रिकॉर्ड टूट गए और टीम इंडिया ये सीरीज भी हार चुकी है। लेकिन अब बारी है दोस्तों थर्ड और लास्ट टेस्ट मुकाबले की। थर्ड टेस्ट मुकाबले की अगर बात करें दोस्तों तो उसकी शुरुआत एक नवंबर से होगी जो कि पांच नवंबर तक चलने वाला है। तीसरा टेस्ट मुकाबला दोस्तों आपको मुंबई के मैदान पर खेला जाएगा जो कि यहाँ पर मुंबई के वानखेड़े के मैदान पर खेला जाएगा और इस मुकाबले में टीम इंडिया हर हालत में जीत दर्ज करना चाहती है। और इसी वजह से दोस्तों टीम इंडिया ने जो प्लेइंग इलेवन बनाई है वो काफी ज्यादा खतरनाक है और टीम इंडिया को भी पता है कि अगर इस प्लेइंग इलेवन के साथ खेलेंगे तो निश्चित ही है दोस्तों कि यहाँ पर टीम इंडिया आसानी से जीत दर्ज कर पाएगी। अब बात करें दोस्तों उस प्लेइंग इलेवन की जिसमें यहाँ पर दोस्तों टीम इंडिया के खिलाड़ियों ने कई बड़े बड़े यहाँ पर खिलाड़ियों को मौका दिया है। आइए नजर डालते हैं उस पर। ओपनर्स की बात करें दोस्तों तो आखिरी टेस्ट मुकाबले में मुंबई में ओपनिंग करने वाले हैं Rohit Sharma के साथ यशस्वी जायसवाल। कैप्टन लीडर Rohit Sharma इस टीम को लीड करेंगे। नंबर तीन की अगर बात करें दोस्तों तो नंबर तीन पर आपको शुभमन गिल नजर आने वाले हैं। अब गिल भी दोस्तों काफी तगड़े खिलाड़ी, आपको भी पता, हमको भी पता है और गिल की बल्लेबाजी से टीम इंडिया को फायदा हो सकता है, ये भी हमको पता है। उसके बाद दोस्तों बात करें तो यहाँ पर विराट कोहली होंगे। विराट कोहली अगेन एक बहुत ही बेहतरीन उम्दा प्लेयर हैं। और इसके बाद दोस्तों बात करें नंबर पांच की तो नंबर पांच पर आपको यहाँ पर अगेन ऋषभ पंत देखने को मिलेंगे जो पिछले कई मुकाबलों से काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं डाउन द ऑर्डर. उसके बाद दोस्तों टीम में ऑफकोर्स सरफराज खान तो रहेंगे ही रहेंगे क्योंकि सरफराज खान का भी प्रदर्शन काफी ज्यादा अच्छा रहा है अभी तक इन दिनों। उसके बाद दोस्तों देखा जाए तो वॉशिंगटन सुंदर, जी हाँ अति सुंदर बल्लेबाज हैं वॉशिंगटन सुंदर और गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, सात विकेट चटकाया है, इस वजह से उनको भी पिक करना जरूरी हो जाता है। फिर दोस्तों रविचंद्रन अश्विन एक और बड़ा नाम जो कि यहाँ पर इस मुकाबले में काफी अच्छा कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करें तो यहाँ पर जसप्रीत बुमराह भी रहेंगे जो कि काफी अच्छी बल्लेबाजी कर सक गेंदबाजी कर सकते हैं और काफी अच्छी गेंदबाजी के अलावा वो यहाँ पर दोस्तों डाउन the order कुछ बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। फिर कुलदीप यादव अगेन एक अच्छे खिलाड़ी। फिर दोस्तों एक और नए खिलाड़ी की एंट्री हुई है जिसके आने से टीम इंडिया को काफी फायदा हुआ है और वो है दोस्तों आकाशदीप सिंह। ये खिलाड़ी यहाँ पर रहने वाले हैं, आपको क्या लगता है क्या इनके बदौलत टीम इंडिया मुकाबला जीत पाएगी या फिर नहीं? comment करके अपनी राय जरूर देना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।